के साथ सागर मिश्रा। आज के दिन की आठ बड़ी खबरें होंगी आपकी टीवी स्क्रीन पर। सबसे पहले हम बात करेंगे gujarat से जुड़ी बड़ी खबर की, जहां पर gujarat में आज दूसरे चरण के चुनाव के लिए प्रचार का आखिरी दिन है। दूसरी खबर भी gujarat से होगी, जहां पर बीजेपी ने चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंकी हुई है। बीजेपी के कई दिग्गज आज चुनाव प्रचार करेंगे। तीसरी खबर, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज दिव्यांगों को पुरस्कार देंगे। वहीं देखिए, इस खबर पर आपको हर पल की अपडेट दिन भर हम पहुंचाएंगे। चौथी खबर, दिल्ली में एमसीडी चुनाव की तैयारियों को लेकर आज सरकारी स्कूलों की छुट्टी है। पांचवी खबर, एमसीडी चुनाव को लेकर दिल्ली में अगले चार दिनों तक ड्राई डे रहेगा। छठी खबर होगी akhilesh yadav से जुड़ी, जो आज रामपुर में चुनाव प्रचार करेंगे उपचुनाव को लेकर। सातवीं खबर होगी यूपी के नगर निकाय की तैयारियों को लेकर, जहां पर काफी तेज है और आज अध्यक्ष पदों के आरक्षण की घोषणा होगी। वहीं आठवीं खबर का जब हम जिक्र करेंगे तो बात करेंगे गोवा के आज लुसोफोन महोत्सव की, जहां पर आज उसका भव्य आयोजन किया जाएगा। इस खबर की भी पल पल की अपडेट आप तक हम पहुंचाएंगे। तो चलिए पहले शुरुआत बड़ी खबर के साथ। इस वक्त की बड़ी खबर, gujarat में बीजेपी का धुआंधार चुनाव प्रचार। दूसरे चरण के प्रचार में बीजेपी ने पूरी ताकत झोंकी हुई है। दूसरे चरण का चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है। बीजेपी के कई दिग्गज इस समय चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। दूसरे चरण में तिरानवे सीटों पर वोट डाले जाएंगे। पांच दिसंबर को होगी वोटिंग। दूसरे चरण का चुनाव प्रचार आज आखिरी दिन, तैयारियां जोरों पर। तमाम दिग्गज पार्टियां लगी हुई हैं चुनावी मैदान में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए। तिरानवे सीटें, लेकिन इन सीटों पर बीजेपी का दबदबा रहा था सन दो हज़ार सत्रह में जब दूसरे चरण की वोटिंग हुई थी। लेकिन इस बार तस्वीरें थोड़ी अलग है। हो सकता है बीजेपी बेहतर भी कर जाए, हो सकता है नुकसान भी झेलना पड़े। क्योंकि सामने दो पार्टियां हैं, उनको कमतर आंकना एक बड़ी भूल होगी बीजेपी के लिए। आम आदमी पार्टी और एक तरफ खड़ी है कांग्रेस। तिरानवे सीटों पर वोट डाले जाएंगे। बीजेपी ने प्रचार में पूरी ताकत झोंकी हुई है। तो पीएम नरेंद्र मोदी की तस्वीर आप देखिए, जो लगातार इस समय रोड शो कर रहे हैं और रोड शो के जरिए कई विधानसभाओं को साधने की पूरी कोशिश में भी लगे हैं।
वहीं gujarat में चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है। बीजेपी के कई दिग्गज नेताओं की रैली भी आज होने वाली है। gujarat में हुंकार भरेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। कई जनसभाओं को भी संबोधित करेंगे सीएम योगी। केंद्रीय मंत्री smriti irani भी आज रैली को संबोधित करेंगे। तो तमाम बड़े दिग्गज चेहरे जो लगातार दौरा करते हुए दिखाई देंगे gujarat का। अगर हम बात करें gujarat की तो जिन नवासी सीटों पर वोट डाले जा चुके हैं वहां पर जिक्र किया है आम आदमी पार्टी ने कि हम ज्यादा से ज्यादा सीटें जीत कर आएंगे। दूसरे चरण का रण, कई बड़े दिग्गज चेहरे, हिंदुत्व एक सबसे बड़ा एजेंडा बीजेपी का, और इसी कड़ी में लगातार देखिए सीएम योगी आदित्यनाथ भी प्रचार में जुटे हुए हैं। वहीं एक और बड़ी खबर, अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस आज है और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दिव्यांगों को पुरस्कार देंगे। उत्कृष्ट काम करने वालों को पुरस्कार ये दिया जाएगा द्रौपदी मुर्मू की तरफ से, देश की राष्ट्रपति। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस आज के दिन और आयोजन किया जाएगा, पुरस्कार भी दिया जाएगा दिव्यांगों को। और इसी को लेकर आज दिल्ली में कई जगहों पर कार्यक्रम का भी आयोजन है। दिव्यांगों को जिस तरह से मान सम्मान मिला है पिछले कुछ सालों में, केंद्र की उसमें बहुत अहम भूमिका रही और सभी राज्यों में जिस तरह से उन्हें अब दर्जा अब दिया जाता है, सम्मान दिया जाता है, ताकि दिव्यांगों को भी ये लगे कि हाँ, हमारा भारत देश अब तरक्की कर चुका है। दिव्यांगों को पुरस्कार देंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस आज के दिन। दिव्यांगों के लिए समय समय पर कई सारे कार्यक्रमों का आयोजन, खेलों का आयोजन और फिर सम्मानित भी करना समय समय पर। वहीं एक और बड़ी खबर, दिल्ली के सभी सरकारी स्कूलों की आज छुट्टी है। एमसीडी चुनाव की तैयारी को लेकर बंद रहेंगे स्कूल आज। चार दिसंबर की अगर हम बात करें तो एमसीडी के लिए वोट डाले जाएंगे। दिल्ली सरकार ने नोटिफिकेशन जारी किया है। पांच दिसंबर को ऑनलाइन क्लासेस भी होंगी। एमसीडी चुनाव को लेकर बंद रहेंगे स्कूल, तैयारियां जोरों पर हैं आम आदमी पार्टी और बीजेपी की।
चार दिसंबर यानी कल का वो दिन होगा जब वोट डाले जाएंगे। ऑनलाइन क्लासेस भी होंगे एमसीडी चुनाव को लेकर। सुरक्षा के मद्देनजर भी पूरे दिल्ली में चप्पे चप्पे पर पहरा होगा पुलिस का। एमसीडी चुनाव दो सौ पचास सीटें और इसलिए जरूरी हो जाता है कि कैसे बेहतर इस चुनाव को संपन्न कराया जाए। एक बड़ी जिम्मेदारी केंद्र सरकार की है यहाँ पर। चलिए एक और बड़ी खबर, दिल्ली में अब तीन दिनों तक जाम नहीं छलकेगा। एमसीडी चुनाव के लिए बंद रहेंगी शराब की बिक्री। अब दिल्ली में चार दिसंबर तक शराब नहीं मिलने वाली है। शराब की बिक्री पर पूरी तरह से रोक है। सात दिसंबर को मतगणना वाले दिन भी ड्राई डे रहेगा। तो एमसीडी चुनाव के लिए बंद रहेगी शराब की बिक्री। चार दिसंबर तक शराब नहीं मिलने वाली और सात दिसंबर वो तारीख जब आएंगे एमसीडी चुनाव के नतीजे, तब भी ड्राई डे रहने वाला है दिल्ली में। लेकिन खरीदने वालों ने पहले ही खरीद के रख लिया है। कतारें कल देखी गई थी शराब की दुकानों पर बहुत लंबी लंबी। और जब जब इस तरह से चुनाव के मौके आते हैं ताकि कोई अप्रिय घटना ना हो, कई बार ऐसा भी देखा गया कि नेता लोग शराब की बोतलें तक बांटते हैं, तो इन सभी चीजों पर अंकुश लगाने के लिए ये सख्त कदम उठाए जाते हैं। ड्राई डे का ऐलान और सात दिसंबर को मतगणना वाले दिन भी ड्राई डे। वहीं एक और बड़ी खबर, रामपुर के दौरे पर सपा अध्यक्ष akhilesh yadav रामपुर उपचुनाव के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। सपा प्रत्याशी असीम रजा के पक्ष में वोट मांगेंगे। आज थम जाएगा उपचुनाव के लिए प्रचार का शोर। akhilesh yadav रामपुर में नजर आए थे कल के दिन भी, जब उन्होंने इस हमला बोला था यूपी के डिप्टी सीएम को लेकर। रामपुर उपचुनाव के लिए प्रचार करेंगे यूपी के पूर्व सीएम akhilesh yadav.
तो रामपुर का दौरा akhilesh yadav का। रामपुर, खतौली और मैनपुरी, ये तीन सीटें जहां पर उपचुनाव है और इसी की तैयारी में सपा लगातार लगी हुई है। आज भी कई जगहों पर akhilesh yadav प्रचार करते हुए दिखाई देंगे। वहीं यूपी में नगर निकाय चुनाव की तैयारियां भी जोरों पर है। आज नगर निकाय के अध्यक्ष पदों के आरक्षण की घोषणा की जाएगी। दोपहर तीन बजे तक अध्यक्ष पदों की घोषणा। अब तक अड़तालीस जिलों के नगर निकायों में आरक्षण की लिस्ट जारी की गई है। नगर निकाय चुनाव की तारीखों का भी जल्द ही ऐलान किया जाएगा। नगर निकाय चुनाव की तैयारी यूपी में भी जोरों पर। दोपहर तीन बजे तक की तक की जाएगी यहां पर घोषणा। नगर निकायों में आरक्षण के लिए लिस्ट जारी की जाएगी। अब तक अड़तालीस जिलों में ऐसा हो चुका है। चुनाव की तारीखें भी जल्द ही घोषित की जाएंगी कि नगर निकाय चुनाव कब हो, और इसको लेकर यूपी में तैयारियां भी अब शुरू हो चुकी हैं। अब तक अड़तालीस जिलों के नगर निकायों में आरक्षण की लिस्ट जारी की गई है। बाकी और जो जिले हैं, नगर निकाय के अध्यक्ष पदों के लिए आरक्षण की लिस्ट जारी की जाएगी। दोपहर तीन बजे तक की, की जाएगी अध्यक्ष पदों की घोषणा। वहीं एक और बड़ी खबर, गोवा में आज से अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव की शुरुआत होने वाली। तीन से छह दिसंबर तक अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव का आयोजन होगा। सी एम प्रमोद सावंत करेंगे लुसोफोन महोत्सव का उद्घाटन। विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी कार्यक्रम में शामिल होंगी। गोवा में कार्यक्रम का आयोजन, लुसोफोन महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। सी एम प्रमोद सावंत करेंगे लुसोफोन महोत्सव का उद्घाटन। तस्वीरें भी देखिए लुसोफोन महोत्सव की, किस तरह से इस महोत्सव को मनाया जाता है, किस तरह से तैयारियां की जाती हैं।
सी एम प्रमोद सावंत करेंगे लुफोसोन महोत्सव का उद्घाटन। तो चलिए फिलहाल आठ बजे की बड़ी खबरों में इतना ही। तो चलिए बात करेंगे अन्य खबरों की। मुरादाबाद के कांट में एक दसवीं की छात्रा के साथ गैंगरेप का मामला सामने आया। पुलिस ने एक नामजद सहित दो अन्य आरोपियों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया है, लेकिन घटना के दो दिन बीत जाने के बाद भी आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं हो पाई और मामले में पीड़ित के परिजनों ने आक्रोश भी अब दिखाया है। पीड़िता की हालत इस समय गंभीर बनी हुई है। एफ I R दर्ज की गई, आगे अब जांच और कार्रवाई अब की जाएगी।
स्कूल जाने पे जैसे स्कूल थोड़ा नज़दीक था, वहाँ एक होटल है, वो लड़का होटल की साइड में खड़ा था। उसने कहा तेरे भाई की तबीयत कैसी है? ठीक है। अने भाई तो ठीक नहीं है। अने उरा इधर को बैठ। वो उधर बैठा दिया उसको।
अच्छा।
उसे कोई नशा सुंघाया और उसे चक्कर से आने लगा। बोले मुझे स्कूल जाना है। बोले बाइक पे बैठ, हम तुझे स्कूल ही छोड़ देंगे। बाइक पे बैठ गई और उसके बाद भी पता नहीं कहाँ ले गए। हाँ, रेप करा उन्होंने, गैंग रेप। चार लड़के हैं, एक बिट्टू नाम के लड़के को पहचानती है। सरकार से ये चाहते हैं उनकी सज़ा से उन्होंने केस करा है, रेप करा है, उनकी सज़ा उन्हें मिलनी चाहिए।
वहीं चेन्नई में कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव की ओर से तटीय सुरक्षा सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है। इस अवसर पर महानिदेशक भारतीय तटरक्षक वी एस पठानिया भी वहां पर मौजूद थे। रक्षा सचिव के ने सदस्य देशों के अंतर्राष्ट्रीय अपराधों का मुकाबला करने के लिए ठोस उपाय करने और समुद्र को सुरक्षित बनाने के लिए चेन्नई क्षेत्रों को संबोधित करने का आह्वान किया। दो दिवसीय सम्मेलन में भारत, मालदीव, श्रीलंका और मॉरिशस के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। वहीं सम्मेलन में तटीय सुरक्षा, सहयोगी प्रतिक्रिया, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री कानून और सशक्त एजेंसियों की भूमिका, तटीय सुरक्षा के लिए तकनीकी समाधान सहित कई मुद्दों पर चर्चा यहां पर की गई। वहीं कर्नाटक के अतिरिक्त पुलिस आयुक्त संदीप पाटिल ने कहा कि तीस नवंबर को शहर में बस में एक महिला से रेप करने वाले आरोपी के आपराधिक पृष्ठभूमि की जांच अब की जाएगी। घटना के बारे में बात करते हुए पाटिल ने कहा कि उनतीस नवंबर की शाम को एक महिला बस का इंतजार कर रही थी। जब वो स्कूल बस में सवार हुई तो चालक ने उसके साथ दुष्कर्म किया। पुलिस मामले की जांच में जुटी और आरोपी की पृष्ठभूमि खंगाल रही है।
वहीं वाराणसी में काशी तमिल संगमम का आयोजन किया गया, जहां पर पचहत्तर स्टॉल लगाए गए। काशी तमिल संगम का आयोजन सत्रह नवंबर से सोलह दिसंबर तक वाराणसी में चल रहा है। कार्यक्रम का उद्घाटन उन्नीस नवंबर को पी एम नरेंद्र मोदी ने किया था। कार्यक्रम में पचहत्तर स्टॉल लगाए गए हैं, जिनमें शास्त्रीय संगीत, साहित्यकार, संस्कृति, काशी और तमिल के प्रसिद्ध वीर योद्धाओं को एक साथ एक स्थान पर देखा जा रहा है, क्योंकि लोगों में संस्कृति और परंपराओं के प्रति लगाव अब दिन प्रतिदिन लगातार बढ़ता चला जा रहा है।
उसमें कई तरीके का स्टार है, सुपर स्टार है, जैसे रजनीकांत वहाँ के हैं और भी बहुत से विभूतियाँ यहाँ अभी उपलब्ध हैं यहाँ पर। सब देख के बहुत अच्छा लगा है मुझे यहाँ।
देखिए, मुझे लगता है कि सबसे पहले तो ये एक सुनहरा मौका उन लोगों के लिए है जो कि किसी भी कारणवश से अपने इंडिया के दूसरे भागों में नहीं जा सकते, जैसे साउथ में नहीं जा सकते हैं। तो यहाँ पे उन लोगों के लिए एक बेनिफिट है कि वो लोग यहाँ पर बहुत आसानी से देख सकते हैं, चीज़ों को समझ सकते हैं, वहाँ की संस्कृति को जान सकते हैं।
और हमने यहाँ पे तमाम प्रकार की चीज़ें देखी, जैसे कि वहाँ पे मैंने सुना कि डी एन ए से रिलेटेड चीज़ें बताई जा रही थी कि जैसे तमिल तमिल का डी एन ए क्या है, काशी का क्या है, तो बहुत अच्छा लगा। और हमारे किरण में भी अनेक प्रकार की चीज़ें होती हैं, लकड़ी के सामान बनाए जाते हैं, खाने से रिलेटेड बनाए जाते हैं, तो बहुत अच्छी चीज़ें हैं। लोगों को लोगों को जागरूक करना बहुत अच्छी है और लोग आते हैं, लोग जानकारी देते हैं, बहुत सही है।
तिरुवनंतपुरम में तीन साल पहले समुद्र के कटाव में अपना घर गंवाने वाले लोग अब तक अपने खुद के घर के लिए दर दर भटक रहे हैं। बीते तीन सालों से गोदाम में बसा राहत शिविर ही इनके लिए इनका घर है। यूं तो सरकार कई आई और चली गई, वादे भी किए जाते हैं, लेकिन ये सभी वादे वहां पर विफल साबित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। सरकार की ओर से दी जाने वाली मूलभूत सुविधाएं तक यहाँ की जनता तक नहीं पहुंच पा रही, जिससे यहाँ के नागरिकों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उनकी सरकार से एकमात्र मांग है कि उन्हें खुद का घर दिया जाए। तो चलिए इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन।